इटावा जिले के लोगों के लिए अच्छी खबर, यहां आने वाले समय में 328 करोड़ से ज्यादा की लागत से जिले की दो का नवीनीकरण किया जाएगा। इसके लिए कार्य योजना बनाकर मुख्यालय को प्रेषित कर दी गई। प्रदेश के लोक निर्माण मंत्री जितिन प्रसाद ने यहां पहुंचकर पीडब्ल्यूडी के कार्यों की समीक्षा की और सभी कार्यों को गुणवत्ता एवं मानक के अनुरूप पूरा करने के निर्देश दिए। विकास भवन सभागार में लोक निर्माण मंत्री जितिन प्रसाद ने आदेश दिया कि जिले में चल रहे विकास कार्यों की लिस्ट सांसद विधायकों के अतिरिक्त जनप्रतिनिधियों की भी उपलब्ध कराई जाए, ताकि उनका स्थलीय बौद्धिक सत्यापन उनके द्वारा भी कराया जा सके। अपने कार्यों में विलंब की जांच जिला प्रशासन अपने स्तर से कराकर आख्या शासन को प्रेषित करे, जिससे जिम्मेदारी तय करते हुए विभागीय कार्रवाई के साथ संबंधित कार्यदायी संस्था के विरुद्ध भी कार्रवाई की जा सके। बैठक में बताया गया कि 2023 और 24 में जिले में चार सौ चौरासी किलोमीटर लंबाई के कुल दो मार्गों का नवीनीकरण बयालीस लाख पचास हजार की लागत से किया जाएगा। इसका प्रस्ताव मुख्यालय को भेजा जा चुका है। बैठक में सदर विधायक सरिता भदौरिया, पूर्व सांसद रघुराज सिंह शाक्य, बीजेपी जिलाध्यक्ष संजीव राजपूत, एडीएम जयप्रकाश, पीडब्ल्यूडी के अधिकारी मौजूद रहे।
इटावा जनपद में मुझे आने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है
माइक पीछे कर लो मुँह पे लगा रहे थोड़ा।
और आज यहाँ लोक निर्माण विभाग की समीक्षा बैठक है। उससे पहले माननीय जनप्रतिनिधियों से, हमारे संगठन के लोगों से और आम जनमानस से यहाँ की सड़कें, सेतु और निर्माण कार्यों की चर्चा की जाएगी, फीडबैक लिया जाएगा। उसके आधार पर जो समीक्षा बैठक होगी उस पर बिंदुवार एक एक लोक निर्माण विभाग की जो योजनाएं चल रही हैं उस पर चर्चा होगी। और मैंने पहले भी कहा है, माननीय लोक जो माननीय मुख्यमंत्री जी का स्पष्ट निर्देश है कि सरकार जीरो टॉलरेंस पे काम कर रही है। अगर कहीं गुणवत्ता में कोई कमी आएगी तो सख्त से सख्त कार्रवाई होगी और जवाबदेही तय की जाएगी। ये सरकार इसके लिए प्रतिबद्ध है और समय सीमा पे भी जो कार्य हैं और अगर लंबित हैं उस पर भी जवाबदेही ली जाएगी।
मंत्री जी स्वामी प्रसाद इस टाइम बहुत
अब इटावा तो पहली बार आए हैं समीक्षा करने, और जब समीक्षा कर लेंगे तो आपको पूरा मामला पता लग जाएगा कि एक एक योजना पे मैं चर्चा करूंगा। धन्यवाद।
मंत्री जी स्वामी प्रसाद बहुत चर्चा का विषय बने हैं। स्वामी अखिलेश जी ने कल कहा है कि उनको अखिलेश जी का कहना है कि उन्हें और ओबीसी के लोगों को शूद्र बीजेपी के लोग शूद्र समझते हैं।
ऐसा है, ये सिर्फ कोई चुनावी हथकंडे मुझे लगते हैं।
जहाँ तक भारतीय जनता पार्टी का सवाल है, सभी लोगों का सम्मान और सभी का समायोजन इस पार्टी के अंदर है और जनता आशीर्वाद दे रही है। जो कभी नहीं हुआ वो अब हो रहा है माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में और माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में। तीस साल बाद दोबारा जनादेश भारतीय जनता पार्टी को मिला है। जो विपक्ष के लोग हैं वो चुनावी हथकंडे और ऐसे मुद्दे उखाड़ने और ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, मगर जनता सब जानती है और जिस तेज़ी से उत्तर प्रदेश आगे बढ़ रहा है, परिवर्तन आ रहा है और यहाँ कानून व्यवस्था से लेके विकास के कार्य जो हुए हैं वो सबने देखे हैं और जनादेश और आशीर्वाद जनता का मिला है और आगे भी मिलता रहे।
ब्यूरो रिपोर्ट, तेजस खबर।